हेलो स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं science fighter classes और आज की इस क्लास के माध्यम से हम class 10th science के chapter number 2 acid base and salt यानी कि अम्ल क्षार और लवण को पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि Acid क्या होते हैं, अम्ल किसे कहते हैं, Acid क्या होते हैं। तो देखिए कुछ एग्जाम्पल हम यहाँ पे Acid के लेते हैं। For example sulphuric acid H two S O four, इसके अलावा हाइड्रोक्लोरिक Acid, इसके अलावा नाइट्रिक Acid H N O three. तो जब अम्ल को, जब Acid को जल के अंदर डाला जाता है तो क्या होता है कि जो भी अम्ल है उसको जब हम जल में डालेंगे तो ये आयनों में क्या होता है, टूट जाता है। फॉर एग्जाम्पल जब हम एच टू एस ओ फोर को जल के अंदर डालेंगे तो क्या होगा, ये H plus ion और S O four minus, S O four two minus ion में टूट जाता है। इसी तरह से एच सी एल का हम देखें तो ये H plus ion और सी एल माइनस आयन में टूट जाएगा। और एच एन ओ थ्री का हम देखें तो ये H plus और नाइट्रेट आयन NO3 minus ion में टूट जाता है। तो जितने भी अम्ल होते हैं जब उनको जल के अंदर डाला जाता है तो वो आयनों में क्या होता है, टूट जाता है। सभी अम्ल में आप देख पा रहे हो सबके अंदर H plus ion जो है वो क्या है, कॉमन है। तो यानी कि ऐसे यौगिक या फिर ऐसे पदार्थ जो अपने जलीय विलयन के अंदर कौन सा आयन देते हैं, H plus ion देते हैं, उनको हम क्या कहेंगे, Acid कहेंगे या फिर अम्ल कहेंगे। इसके अलावा टेस्ट की हम बात करें तो अम्ल जो हैं वो स्वाद में कैसे होते हैं स्टूडेंट, खट्टे होते हैं। अम्ल स्वाद में कैसे होते हैं, खट्टे होते हैं। और अपने जलीय विलयन में कौन सा आयन देते हैं, H plus ion देते हैं, उनको हम क्या कहेंगे, Acid कहेंगे। इसी तरह से हम बात करें बेस की यानी कि क्षार की, तो क्षार किसे कहेंगे, क्षार वो पदार्थ होते हैं, वो यौगिक होते हैं जो अपने जलीय विलयन में कौन सा आयन देते हैं, OH माइनस आयन। जलीय विलयन के अंदर कौन सा आयन देते हैं, OH माइनस आयन देते हैं, उनको हम क्या कहेंगे, क्षार कहेंगे। कुछ एग्जाम्पल हम देखें क्षार के, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसके अलावा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जिसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहा जाता है, ये किसके एग्जाम्पल हैं, क्षार के एग्जाम्पल हैं। तो क्षार किसको हम किसको कहेंगे, जो अपने जलीय विलयन में OH माइनस आयन देता है उसको हम क्षार कहते हैं, और जो अपने जलीय विलयन में H plus ion देता है उसको हम क्या कहेंगे, अम्ल कहेंगे। अब देखिए अम्ल जो है वो स्वाद में कैसे होते हैं, खट्टे होते हैं, लेकिन क्षार जो है वो स्वाद में कैसे होते हैं, बीटर होते हैं यानी कि कड़वे होते हैं, और टच करने पर कैसे लगते हैं, साबुन जैसे लगते हैं, तो उनको हम क्या कहेंगे, क्षार कहेंगे। आगे हम बात करें अपने दैनिक जीवन में काम में आने वाले Acid की, तो उनको आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। सिट्रिक Acid, देखो साइट्रिक Acid जो है साइट्रिक Acid जो है वो किसमें पाया जाता है? जितने भी खट्टे फल होते हैं जैसे कि नींबू, नींबू में कौन सा अम्ल होता है? साइट्रिक Acid होता है। इसके अलावा टार्ट्रिक अम्ल, टार्ट्रिक अम्ल की हम बात करें तो टार्ट्रिक अम्ल जो है वो किसमें पाया जाता है? इमली के अंदर। इमली में कौन सा अम्ल होता है? टार्ट्रिक अम्ल। टमाटर की हम बात करें तो टमाटर में कौन सा अम्ल होता है स्टूडेंट? Oxalic acid. कौन सा अम्ल होता है टमाटर में? ऑक्जेलिक अम्ल। इसके अलावा अचार की हम बात करें तो अचार में आप सभी जानते हैं अचार में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल। अचार में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल। इसके अलावा दही, दही में कौन सा अम्ल होता है? लैक्टिक अम्ल। दही में कौन सा अम्ल होता है? लैक्टिक अम्ल। इसके अलावा चींटी के डंक की हम बात करें तो चींटी के डंक में कौन सा अम्ल होता है? फॉर्मिक अम्ल। फॉर्मिक अम्ल किसमें पाया जाता है? चींटी के डंक के अंदर। इसके अलावा एक होता है नेटल का प्लांट, नेटल का पौधा। तो नेटल का जो पौधा होता है इसमें कौन सा अम्ल होता है? मेथेनोइक अम्ल। कौन सा अम्ल पाया जाता है? मेथेनोइक अम्ल। तो ये कुछ अम्ल हैं जो हमारे दैनिक जीवन में उपयोग में आते हैं। आगे हम बात करें सूचक की, तो देखिए सूचक क्या होते हैं, सूचक किसको कहेंगे और सूचक जो है वो कितने प्रकार के होते हैं, what is indicator, indicator क्या होते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं, क्या इनका उपयोग होता है। तो देखिए सूचक क्या होंगे, सूचक ऐसे पदार्थ होते हैं जो अम्ल और क्षार के अंदर विभेद को बताते हैं, उनको हम क्या कहेंगे? सूचक कहेंगे। सूचक ऐसे पदार्थ हैं जो अम्ल और क्षार में अंतर को बताते हैं, उनको हम क्या कहेंगे? सूचक कहते हैं। और सूचक कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका प्राकृतिक सूचक, दूसरा कृत्रिम सूचक और तीसरा होता है स्टूडेंट गंधीय सूचक। तो सूचक कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है प्राकृतिक सूचक, एक होता है कृत्रिम सूचक और एक होता है गंधीय सूचक। सबसे पहले हम बात करें प्राकृतिक सूचक की, तो देखिए प्राकृतिक सूचक नाम से ही स्पष्ट है, ऐसे सूचक जो हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं क्या कहलाते हैं? प्राकृतिक सूचक। और ऐसे सूचक जो मानव निर्मित होते हैं, मैन मेड होते हैं, उनको हम क्या कहेंगे? कृत्रिम सूचक। तो प्राकृतिक सूचक जो हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं, कौन-कौन से ऐसे सूचक हैं जो हमें नेचर से प्राप्त होते हैं, उनके आप यहाँ से, उनको आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, जैसे लिटमस, इसके अलावा हल्दी, इसके अलावा गुड़हल। तो ये कुछ प्राकृतिक सूचक के उदाहरण हैं। स्टूडेंट लिटमस की हम बात करें तो देखिए लिटमस जो है उसको किससे प्राप्त किया जाता है? लाइकेन से। वेरी इंपॉर्टेंट, लिटमस को किससे प्राप्त करते हैं? लाइकेन से। और ये लाइकेन जो है, ये लाइकेन क्या होता है? सहजीविता संबंध। वेरी इंपॉर्टेंट, लाइकेन क्या होता है? सहजीविता संबंध होता है। सहजीविता संबंध किसका होता है? कवक और शैवाल का। कवक और शैवाल का सहजीविता संबंध होता है लाइकेन। और इस लाइकेन से किसको प्राप्त किया जाता है? लिटमस को प्राप्त किया जाता है। अब देखिए सहजीविता संबंध क्या होता है, यानी कि सूक्ष्म जीवों का एक ऐसा संबंध, ऐसा समूह है जिसमें दो सूक्ष्म जीव आपस में एक दूसरे को भोजन उपलब्ध करवाते हैं और रहने के लिए स्थान उपलब्ध करवाते हैं। ऐसे संबंध को हम क्या कहेंगे? सहजीविता संबंध। तो इसी तरह से लाइकेन क्या है? एक सहजीविता संबंध होता है। किसका होता है? कवक और शैवाल का। और इससे हम क्या प्राप्त करते हैं? लिटमस प्राप्त करते हैं। अब देखिए अम्ल की हम बात करें तो अम्ल वो पदार्थ होते हैं, वो यौगिक होते हैं जो नीले लिटमस को कैसा करते हैं? लाल करते हैं। नीले लिटमस को लाल करने वाले जो पदार्थ हैं वो क्या कहलाएंगे? अम्ल कहलाएंगे। और इसके बिल्कुल ऑपोजिट जो लाल लिटमस को कैसा करता है? नीला करता है, उसको हम क्या कहेंगे? क्षार कहेंगे। तो ये भी आप यहाँ से अंतर नोट कर सकते हैं कि जो नीले लिटमस को लाल करते हैं वो पदार्थ क्या होते हैं? अम्ल होते हैं। और जो लाल लिटमस को कैसा करते हैं? नीला करते हैं, उनको हम क्या कहेंगे? क्षार कहेंगे। आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं। देखिए लाल जो है वो खतरे का साइन होता है, रेड जो है वो किसका साइन होता है? खतरे का। और अम्ल जो है वो क्या होते हैं? हानिकारक होते हैं, हमारे लिए हानिकारक होते हैं। इसलिए जो नीले को लाल करे वो क्या होता है? अम्ल होता है। और जो लाल लिटमस को नीला करे वो क्या होता है? क्षार होता है। आगे हम बात करें कृत्रिम सूचक की, तो देखिए कृत्रिम सूचक जो मानव निर्मित होते हैं, मैन मेड होते हैं, उनको हम क्या कहेंगे? कृत्रिम सूचक कहते हैं। कुछ उदाहरण देखें हम कृत्रिम सूचक के, तो मेथिल ऑरेंज, इसके अलावा फिनोफ्थेलिन, ये उदाहरण किसके हैं? कृत्रिम सूचक के हैं। इसके अलावा तीसरा है आपका गंधीय सूचक। देखिए गंधीय सूचक क्या होते हैं? ऐसे सूचक जिनमें हम अम्ल या क्षार को डालेंगे, मिलाएंगे तो उनका जो स्मेल है, उनकी जो गंध है वो क्या होती है? चेंज हो जाती है। ऐसे सूचक को हम क्या कहेंगे? गंधीय सूचक कहेंगे। और इसके एग्जाम्पल की हम बात करें तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं प्याज, इसके अलावा वनीला, इसके अलावा लौंग का तेल, लौंग का तेल। तो ये किस प्रकार के सूचक हैं? गंधीय सूचक है, यानी कि ऐसे सूचक जिनमें अम्ल और क्षार को जब डाला जाता है तो उनकी गंध क्या होती है? परिवर्तित हो जाती है। ऐसे सूचक को हम क्या कहेंगे? गंधीय सूचक कहते हैं। और उदाहरण आपके सामने है प्याज, वनीला और लौंग का तेल। आगे हम बात करें अम्लों की धातुओं के साथ अभिक्रिया, इसके अलावा अम्लों की धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया, इसके अलावा हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया, इन सबको हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे अम्ल और क्षार की धातु से अभिक्रिया। तो देखिए अम्ल और क्षार जो है वो धातु से अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं। तो जितने भी अम्ल हैं, जितने भी क्षार हैं, वो धातुओं के साथ अभिक्रिया करके कौन सी गैस विस्थापित करते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट, हाइड्रोजन गैस को विस्थापित करते हैं। अम्ल और क्षार धातुओं के साथ अभिक्रिया करके कौन सी गैस विस्थापित करेंगे? हाइड्रोजन गैस को विस्थापित करेंगे। मान लीजिए आपके पास सोडियम धातु है और इसकी अभिक्रिया हम करवाते हैं किससे? हाइड्रोक्लोरिक Acid से। तो क्या बनेगा? सोडियम क्लोराइड यानी कि लवण बनेगा। और कौन सी गैस जो है वो रिलीज होगी? Hydrogen gas. तो अम्ल जो है वो धातुओं से अभिक्रिया करके कौन सी गैस विस्थापित करते हैं? हाइड्रोजन गैस विस्थापित करते हैं। अब देखिए यहाँ पे रिलीज होने वाली जो गैस है वो हाइड्रोजन है। इसका पता हम कैसे करेंगे? इस गैस के पास जब हम जलती हुई मोमबत्ती लाते हैं तो ये मोमबत्ती पॉप साउंड के साथ, फट फट की ध्वनि के साथ क्या होती है? जलने लगती है। तो हम ये कह सकते हैं कि निकलने वाली गैस जो है वो कौन सी है? हाइड्रोजन है। यानी कि धातुएं अम्ल से अभिक्रिया करके कौन सी गैस विस्थापित करती हैं? हाइड्रोजन विस्थापित करती हैं। आगे हम बात करें अम्लों की क्षार के साथ अभिक्रिया, उससे पहले हम पढ़ेंगे अम्लों की धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया। अम्ल और धातु कार्बोनेट, इसके अलावा हाइड्रोजन कार्बोनेट, हाइड्रोजन कार्बोनेट, धातु कार्बोनेट और धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अम्ल जो है वो किस तरह से अभिक्रिया करते हैं। तो देखिए धातु कार्बोनेट की या धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट की जब अम्ल से अभिक्रिया करवाई जाती है तो कौन सी गैस रिलीज होती है? Carbon dioxide. इसको अभिक्रिया के माध्यम से हम समझते हैं। जब हम सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट एक धातु कार्बोनेट है और इसकी अभिक्रिया जब हम किससे करवाते हैं? हाइड्रोक्लोरिक Acid से करवाते हैं, तो क्या होता है? सोडियम क्लोराइड यानी कि लवण बनता है। इसके अलावा जल बनता है और क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो बाहर निकलती है। तो देखिए धातु कार्बोनेट अम्ल के साथ अभिक्रिया करके कौन सी गैस विस्थापित करते हैं? Carbon dioxide. इसी तरह से हम देखें धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट, तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट की अभिक्रिया जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से करवाई जाती है तो क्या बनेगा? सोडियम क्लोराइड प्लस जल और कौन सी गैस रिलीज होती है? Carbon dioxide. अब देखिए यहाँ पे विस्थापित होने वाली जो गैस है, रिलीज होने वाली गैस है, वो कौन सी है? कार्बन डाइऑक्साइड है। इसका पता करने के लिए हम इस गैस को चूने के पानी में, यानी कि बुझे हुए चूने में से क्या करेंगे? प्रवाहित करेंगे। बुझे हुए चूने का सूत्र होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड CaOH2। तो इस गैस को जब चूने के पानी से प्रवाहित किया जाता है तो क्या बनता है? Calcium carbonate. क्या बनेगा? Calcium carbonate. और यदि हम इसमें अधिक कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करते हैं तो वापस से आपको धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट क्या होता है? प्राप्त होता है। तो देखिए इसके अंदर हम दोबारा से यदि कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करेंगे तो क्या बनेगा? यदि हम ज़्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करते हैं तो क्या बनेगा? Calcium hydrogen carbonate. वापस से आपको क्या प्राप्त होता है? धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट प्राप्त होता है। यदि हम कम मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी में प्रवाहित करते हैं तो कैल्शियम कार्बोनेट बनता है, और यदि हम ज़्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड को प्रवाहित करेंगे तो क्या बनेगा? धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट, यानी कि कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट आपको यहाँ पे प्राप्त होता है। तो देखिए अम्ल जो है वो धातु कार्बोनेट और हाइड्रोजन कार्बोनेट से अभिक्रिया करके कौन सी गैस विस्थापित करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड विस्थापित करते हैं, और क्या बनता है? लवण और जल बनता है। आगे हम बात करें स्टूडेंट अम्ल और क्षार जो है वो आपस में किस तरह से अभिक्रिया करते हैं। तो देखिए अम्ल और क्षार की जो अभिक्रिया है, अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं? लवण और जल बनाते हैं। इस अभिक्रिया को क्या कहा जाता है? उदासीनीकरण अभिक्रिया। इस अभिक्रिया को हम क्या कहेंगे? उदासीनीकरण अभिक्रिया। एग्जाम्पल हम देखें तो देखिए HCl क्या है, यहाँ पे Acid है, और इसकी अभिक्रिया हम किससे करवाएं? सोडियम हाइड्रोक्साइड से करवाएं तो यहाँ पे क्या बनेगा? लवण बनता है NaCl और क्या बनेगा? जल बनेगा। तो अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं? लवण और जल बनाते हैं। इस अभिक्रिया को क्या कहा जाता है? उदासीनीकरण अभिक्रिया। आगे हम बात करें, देखिए धातु के ऑक्साइड, वेरी इंपॉर्टेंट। धातु ऑक्साइड की हम बात करें तो धातु ऑक्साइड की जो प्रकृति है वो कैसी होती है? क्षारीय होती है। धातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति कैसी होती है? क्षारीय होती है। लेकिन कुछ धातुओं के ऑक्साइड हैं जैसे कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड है, इसके अलावा जिंक ऑक्साइड है, इनकी प्रकृति कैसी होती है? उभयधर्मी होती है। तो धातु के जो ऑक्साइड हैं इनकी प्रकृति कैसी होती है? क्षारीय होती है। और धातु ऑक्साइड की अभिक्रिया यदि हम किससे करवाएं? अम्ल से करवाएं, तो क्या बनेगा? लवण और जल बनेगा। और किस तरह की अभिक्रिया होगी? उदासीनीकरण अभिक्रिया। क्यों? क्योंकि अम्ल जो है वो क्षार से अभिक्रिया करके क्या बनाता है? लवण और जल बनाता है। इस अभिक्रिया को क्या कहा जाता है? उदासीनीकरण अभिक्रिया। क्योंकि धातु ऑक्साइड जो है उसकी प्रकृति कैसी होती है? क्षारीय होती है। लेकिन हम बात करें अधात्विक ऑक्साइड की, तो देखिए अधात्विक ऑक्साइड जो है इनकी प्रकृति कैसी होती है? अम्लीय होती है। और इनकी अभिक्रिया यदि हम किससे करवाएं? क्षार से करवाएं। अधात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया हम किससे करवाएं? क्षार से करवाएं, तो क्या बनेगा? लवण और जल बनेगा। क्योंकि यहाँ पे भी अम्ल जो है वो किससे अभिक्रिया करेगा? क्षार से अभिक्रिया करेगा। तो किस तरह की अभिक्रिया होगी? उदासीनीकरण अभिक्रिया। वेरी इंपॉर्टेंट, आप यहाँ से ध्यान दीजिए। धातु ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय होती है और इसकी अभिक्रिया जब अम्ल से करवाई जाती है तो क्या बनेगा? लवण और जल बनेगा। कैसी अभिक्रिया होगी? उदासीनीकरण अभिक्रिया। उसी तरह से अधात्विक ऑक्साइड की प्रकृति अम्लीय होती है और इसकी अभिक्रिया यदि हम क्षार से करवाएं तो क्या बनेगा? लवण और जल बनेगा। अभिक्रिया कौन सी होगी? उदासीनीकरण अभिक्रिया। आगे हम बात करें सभी अम्ल और जो क्षार होते हैं उनमें क्या चीज़ कॉमन होती है, सभी अम्ल और क्षार में क्या समानता होती है उसकी हम बात करें तो देखिए आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। कुछ अम्लों की हम बात करें, जैसे आपके पास सल्फ्यूरिक Acid है H two S O four, इसके अलावा नाइट्रिक Acid है, इसके अलावा एच सी एल है, इसके अलावा एसिटिक अम्ल की हम बात करें C H three C O O H, ये कुछ अम्ल हैं आपके पास। तो जब हम इनको जल में डालते हैं तो ये आयनों में क्या होते हैं? टूट जाते हैं। जैसे सल्फ्यूरिक अम्ल की हम बात करें तो ये किस में टूट जाएगा? H plus और S O four two minus ion में। इसके अलावा एच एन ओ थ्री की हम बात करें तो ये किस में टूट जाएगा? H plus और एन ओ थ्री माइनस में।
HCl की हम बात करें तो ये किस में टूटेगा? H plus और Cl minus के अंदर। तो सभी अम्लों में क्या समानता देखने को मिलती है कि सभी अम्ल अपने जलीय विलयन में आयनों में विभक्त हो जाते हैं और कौन सा आयन जो है वो रिलीज करते हैं? H plus ion. देखिए ये जो H plus ion आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये स्वतंत्र रूप में नहीं रह सकते, ये जल के अणुओं के साथ रहते हैं, तो इसको H plus ion लिखना गलत है। हम इसको कैसे लिखेंगे? या तो हम लिखेंगे H plus ion का जलीय विलयन, या फिर हम लिखेंगे इसको H three O plus और इसको बोला जाता है हाइड्रोनियम आयन। क्या कहते हैं इसको? हाइड्रोनियम आयन। यानी कि सभी अम्ल अपने जलीय विलयन में कौन सा आयन रिलीज करते हैं? H plus ion. और यही समानता देखने को मिलती है सभी अम्लों के अंदर। उसी तरह से सभी क्षार जो है वो अपने जलीय विलयन में कौन सा आयन देंगे? O H minus ion. तो ये समानता होती है सभी अम्ल और क्षार के अंदर। और याद रखें H plus ion को हम क्या लिखेंगे? H plus aqueous solution जलीय विलयन, या फिर हम क्या लिखेंगे? एच थ्री ओ प्लस यानी कि हाइड्रोनियम आयन। इसको H plus ion लिखना क्या होता है? गलत होता है। तो सभी अम्लों में कौन सा आयन होता है? H plus ion होता है। सभी अम्ल अपने जलीय विलयन में कौन सा आयन देंगे? H plus ion. और इन्हीं H plus ion की वजह से अम्ल का जो जलीय विलयन होता है वो विद्युत का क्या होता है? सुचालक होता है। विद्युत का क्या होता है? सुचालक। अब यहाँ पे देखिए, जब अम्ल और जल की अभिक्रिया करवाई जाती है तो ये अभिक्रिया कौन सी होती है स्टूडेंट? ऊष्माक्षेपी। इसमें ऊष्मा क्या होती है? बाहर निकलती है। अम्ल और जल की अभिक्रिया कैसी होती है? ऊष्माक्षेपी होती है। तो जब कभी भी अम्ल और जल को आपस में मिलाया जाता है तो अम्ल के अंदर जल नहीं मिलाया जाता, जल के अंदर धीरे धीरे किसको मिलाते हैं? अम्ल को मिलाते हैं। क्यों? क्योंकि जल और अम्ल की जो अभिक्रिया है वो कैसी होती है? ऊष्माक्षेपी होती है, तीव्र ऊष्माक्षेपी होती है। यदि हम अम्ल के अंदर जल डालेंगे तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होने की वजह से जिस पात्र में आप इनको मिला रहे हो वो पात्र जो है वो टूट सकता है। इसके अलावा जो अम्ल है वो उछल करके आपके शरीर पे गिर सकता है, इसलिए ऐसा करना क्या होता है? हानिकारक होता है। इसके अलावा हमने देखा कि अम्ल का जो जलीय विलयन है वो विद्युत का क्या होता है? सुचालक होता है। तो आज के लिए साथियों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।